इस वक्त हमारे साथ bjp के प्रदेश अध्यक्ष Samrat Choudhary हैं। सर, ये बताइए, जिस तरीके से मतलब कल सुप्रीम कोर्ट में जो कुछ हुआ, तो ये समझा जाए कि केंद्र सरकार बैकफुट पर आ गई है?
नहीं नहीं, देखिए, केंद्र सरकार ने अपना हलफनामा दायर किया है। वहां पर एफिडेविट जो केंद्र सरकार को दायर करना था वो केंद्र सरकार ने दायर किया, लेकिन भारतीय जनता पार्टी प्रदेश यूनिट का बड़ा स्पष्ट मानना है कि बिहार में जो सर्वेक्षण के कार्य चल रहे हैं इसको जल्द से जल्द पूरा करें। और मैं तो पिछले एक सप्ताह से आदरणीय नीतीश बाबू से आग्रह कर रहा हूं कि इसको आप जारी क्यों नहीं करते, किसका इंतजार कर रहे हैं? अरे जारी कीजिए आप। और जब भाजपा कह रही है किसी कोर्ट ने आपको रोक नहीं लगाया है, तो सिर्फ राजनीति नहीं कीजिए, क्योंकि इसलिए मैं कह रहा हूं कि राजनीति नहीं कीजिए कि नीतीश बाबू को यह आदत है, पहले स्वर्ण आयोग का गठन किया, उस रिपोर्ट पर आज तक कोई काम नहीं हुआ, कोई जनसंख्या आज तक जारी नहीं किया। फिर ईबीसी का सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर ईबीसी आयोग का गठन हुआ, अति पिछड़ा आयोग का गठन हुआ और आज तक रिपोर्ट जारी नहीं हुआ। उसके आधार पर बिहार में पंचायत का चुनाव हो गया, निकाय का चुनाव हो गया। तो नीतीश कुमार जी राजनीति के लिए कुछ भी कर सकते हैं। इसलिए मेरा तो आग्रह है आपके माध्यम से कि नीतीश बाबू, आप यदि सर्वेक्षण आपने कराया है, आप इसका तुरंत आंकड़ा जाहिर कीजिए, क्योंकि भारत सरकार ने स्पष्ट कहा है कि जनगणना करना, कराने का अधिकार सिर्फ भारत सरकार को।
लेकिन सवाल ये उठ रहा है कि सुबह में हलफनामा कुछ और था, शाम में जो सेकेंड हाफ में जो हलफनामा दिया गया उसको चेंज कर दिया गया। तो अब महागठबंधन ये कह रही है कि bjp का जो चेहरा था, असली चेहरा, वो सामने आ गया।
देखिए, केंद्र सरकार हलफनामा दायर की है तो केंद्र सरकार ही बता सकती है, लेकिन भाजपा का स्पष्ट है निर्णय है। भाजपा जब सरकार में 2022 में थी तो भी हम लोगों ने स्पष्ट तौर पर कहा था कि हम नीतीश कुमार जी के इस प्रस्ताव के साथ खड़े हैं और आज भी खड़े हैं। 16 मंत्री थे सरकार में, वित्त मंत्रालय हमारा था, हम लोगों ने सपोर्ट करने का काम किया और आज भी कर रहे हैं। मैं भाजपा का अध्यक्ष हूं, मैं खुल के कह रहा हूं कि जो आपने सर्वेक्षण का कार्य कराया, सर्वे कराया, इसको जारी क्यों नहीं करते? किसका इंतजार कर रहे हैं? ये लोग राजनीति करने वाले लोग हैं। नीतीश कुमार जी ना ईबीसी के हो पाए, अति पिछड़ों के साथ ना हुए, ना दलितों को सम्मान देना चाहते हैं, ना पिछड़ों को सम्मान देना चाहते, सिर्फ जातियों में लड़ाना चाहते हैं। लालू जी का यही आदत था, 90 से 2005 तक बिहार में जातियों में लोगों को लड़ाने का काम, तो ये जात में लड़ाने का प्रयास किया जा रहा है।
लेकिन सवाल यह भी उठ रहा है कि 2024 के बाद जो आंकड़े आएंगे उससे फायदा किसको होगा, एनडीए को या महागठबंधन?
देखिए, फायदा किसी को हो, मैं इससे इस बात की बात नहीं रखता हूं। मेरा स्पष्ट मानना है कि यदि सर्वेक्षण का कार्य बिहार की सरकार ने तय किया है तो इसको 24 घंटे में जारी करना चाहिए।
24 घंटे में जारी करना चाहिए। हमारे साथ bjp के प्रदेश अध्यक्ष Samrat Choudhary हैं। उनका कहना है कि bjp हमेशा से जातीय गणना के पक्ष में रही है और अब जातीय गणना हो चुकी है, तो हम सरकार से मांग करेंगे कि इसके जो आंकड़े हैं वो जल्द से जल्द पब्लिक करें।